Chalet Hotels ने हैदराबाद में पूरी तरह महिला संचालित होटल किया लॉन्च स्टॉक। उछला होटल चैन चलाने वाली Chalet Hotels ने सोमवार 5 जून को मैरियट इंटरनेशनल के साथ साझेदारी में Hyderabad, Westin Hyderabad hitech city में अपना नया होटल शुरू किया। ये नया होटल पूरी तरह से महिलाओं द्वारा संचालित होटल है। इसके बाद आज इस शेयर में करीब डेढ़ प्रतिशत का उछाल नजर आया। Chalet Hotels Limited, Chalet Hotels Ltd के शेयर में आज यानी कि 6 जून को लगभग एक प्रतिशत की तेजी देखने को मिली। इस स्टॉक ने पिछले छह महीनों में बाईस दशमलव सात दो प्रतिशत का रिटर्न दिया है। इसकी तुलना में इसी अवधि के दौरान निफ्टी पचास में शून्य दशमलव चार सात प्रतिशत की गिरावट आई है। होटल चैन चलाने वाली कंपनी ने 5 जून को मैरियट इंटरनेशनल मैरियट इंटरनेशनल के साथ साझेदारी में Hyderabad, Westin Hyderabad hitech city में अपना नया होटल शुरू किया। इस होटल की खासियत ये है कि ये नया होटल पूरी तरह से महिलाओं द्वारा संचालित होटल है। यह होटल एक से अधिक प्रकार से यूनिक है। Chalet Hotels के प्रबंध निदेशक और CEO Sanjay Sethi Sanjay Sethi managing director CEO Chalet Hotels कहा, न केवल यहाँ पहले दिन से बिक्री होगी, बल्कि एक प्रचलन तोड़ने वाली घटना यह है कि इसे सभी महिलाओं की टीम द्वारा लॉन्च किया जाएगा। Chalet Hotels का स्टॉक सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट बजे अपने पिछले बंद से एक दशमलव तीन छह प्रतिशत ऊपर चार सौ तैंतालीस रुपये पर कारोबार कर रहा था। मार्च तिमाही के लिए कंपनी ने सालाना आधार पर 125 प्रतिशत की वृद्धि के साथ तीन सौ पैंतालीस दशमलव सात नौ करोड़ रुपए का कंसोलिडेटेड शुद्ध सेल्स दर्ज किया था। तिमाही आधार पर शुद्ध मुनाफा मार्च 2022 में ग्यारह दशमलव चार पाँच करोड़ रुपए से चार सौ बयालीस प्रतिशत बढ़कर उनतालीस दशमलव एक सात करोड़ रुपए हो गया। क्यू चार एफ वाई तेईस के लिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट या एबिटडा एक सौ साठ दशमलव दो सात करोड़ रुपए पर रहा, जो क्यू चार एफ वाई बाईस में छत्तीस दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए से तीन सौ चौंतीस प्रतिशत अधिक है। मार्च 2022 में प्रति शेयर आय शून्य दशमलव पाँच छह रुपये से बढ़कर मार्च 2023 में एक दशमलव नौ एक रुपये हो गई। घरेलू ब्रोकरेज प्रभुदास लीलाधर का मानना है कि Chalet Hotels को आगे संपत्ति बढ़ाने से लाभ होगा। कंपनी मई में नोवोटेल पुणे में अट्ठासी कमरे का होटल खोलेगी। जून से हैदराबाद में एक सौ अड़सठ कमरे का होटल खोलेगी, जबकि बंगलुरु में लगभग 10 लाख वर्ग फुट की जमीन को पट्टे पर देने से किराए की आय बढ़ेगी। प्रभुदास लीलाधर ने Chalet Hotels के लिए एफ वाई तेईस से एफ वाई पच्चीस ई तक आय में तेईस प्रतिशत और मुनाफे में चौवन प्रतिशत ग्रोथ का अनुमान लगाया है। इन्होंने पाँच सौ चार रुपये के लक्ष्य मूल्य के साथ स्टॉक पर खरीदारी की रेटिंग दी है।